कैसे है क्रिस्मस टाइं एक हैर तो आज हम सोख करेंगे dry fruits Christmas केक के लिए तो इस वीडियो में आपको बताऊंगी रम में और without rum हम कैसे dry fruit को soak करते हैं तो यहाँ मैंने लिया है rum और orange juice और उसके अलावा जो भी आपकी choice के dry fruits है mainly मैंने यहाँ पर berries, apricots and dates दिये हैं उसके अलावा आप कुछ भी ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे बहले मैंने यहाँ पर जो ड्राइफ्रूट है उसे चॉप करके रखा है तो यहाँ मैंने लिया है dates, apricots, tutti frutti और किश्मिश और berries और फिर mix dry fruits लिया हैं हमने इसे हम सोग करेंगे यहाँ मैं दू टाइप से केक बना रही हूँ रम और without rum तो इसलिए मैं दो पार्ट में अलग-अलग इसे सोग करूंगी तो रम में सोग करने के लिए हमें चाहिए रम कोई भी ब्रैंड के आप ले सकते हैं इसके अलावा हमें आप अगर चाहें तो ब्रैंडी में भी इसे सोग कर सकते हैं और आप चाहे तो वाइन में भी कर सकते हैं, जो भी फ्लेवर आपको ज्यादा पसंद है, तो इसे मैं दो पार्ट में डिवाइट कर दूँगी, तो पहले जो हाफ ड्राइफ रूट से हमारे उससे हमें एक बाउल में लेंगे, और सबसे पहले में और इंज जूस है, उसमें इसे सोप कर रही हूँ, तो यहां पर मैंने सारी टूटी फूटी अप्रिकोट्स ले लिए हैं, आप चाहे तो ड्राइड जो कीवी आती वो भी ले सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है, में ली बैरीज और रेजिंस का फ्लेवर भी इसमें अच्छा आता इसमें सोख हो जाए इतना ओरिंज जूस हमें इसमें एड करना है, और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम जो बच्चेवे ड्राइफ रूट से हमारे इससे हम रम में सोख करेंगे, तो मैंने इससे बाउल में ले लिया है अब हम इसमें 3-4 चमबच तक रम डालेंगे यह भी 250 ग्राम्स का ही मेजरमेंट है अब हम इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें 2-3 चमबच हम और इन्जूस आड कर लेंगे और फिर इससे अच्छे से मिलाएंगे ट्रेडिशनली दो वीक के लिए हमें रम में इससे सोख करके रखना होता है और अगर आप क्विक बना रहे हैं तो आप और इन्जूस को गरम करके उसमें ड्राइफ टूट एड कर सकते हैं अगर आपके पास ड्राइफ जिंजर नहीं है जो हम केक में यूस करने वाले हैं तो फिर इसमें आप आधाचमच अध्रक का रस इसमें अभी से एड कर देंगे तो मेरे यहाँ पे पास ड्राइफ जिंजर है जो मैं केक में बाद में यूस करने वाली हूँ तो मैं यहाँ पे अध्रक जूस एड नहीं कर रहे हूँ तो यह हमारा सूप करने के लिए रेडी है मैं 24 आर्स के लिए इससे सूप करूंगी और फिर नेक्स्ट वीडियो में मैं शेयर करूंगी कि क्रिस्मस केक कैसे बनाना है तो थैंक्स फ़र वाचिंग डोंट फर्गोट तो सब्सक्राइब और लाइक दे वीडियो बाई